हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से प्रतिशत के एक नए वीडियो में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मेरा हेडिंग है प्रतिशत निकालना। यहाँ पर मैं दो क्वेश्चन कराऊंगा जो कि बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बेहद यूजफुल क्वेश्चन होगा। यहाँ पे प्रतिशत का ताबड़तोड़ मैं इलाज लेकर आ चुका हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह क्वेश्चन आप तो यहाँ पर सॉल्व नहीं किए होंगे, मैं गारंटी देता हूँ। अगर आप Aurstudy चैनल से पहले से जुड़े हुए हैं तो आपको पता होगा इस तरह के क्वेश्चन के बारे में, अन्यथा नहीं पता होगा। तो चलिए यहाँ पर क्वेश्चन को केयरफुली पढ़ते हैं, उसके बाद सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहाँ पर 48 कितना प्रतिशत है 60 का। ध्यान से क्वेश्चन पढ़िए। यहाँ पर मान लीजिए कि कोई 60 रुपए है और उसमें से पूछ रहा है कि 48 जो है कितना प्रतिशत है, किसका, 60 का। बहुत ही यहाँ पर इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और बहुत ही यहाँ पर यूजफुल और बहुत ही यहाँ पर समझने वाला क्वेश्चन है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। यहाँ पर जब भी इस तरह का क्वेश्चन आपको दिखे कि 48 कितना प्रतिशत है 60 का, 50 कितना प्रतिशत है 200 का, तो कितना हो कहे आपको क्या करना है, यहाँ पर 48 कितना प्रतिशत है तो आपको सबसे पहले 48 में 100 से गुना करना है। तो चलिए करते हैं। यहाँ पर लिखेंगे सॉल्यूशन। सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर 48 और गुना में क्या करेंगे 100। यह आपको सबसे पहला काम करना है। तो 48 में 100 से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा 4800। आई होप कि आपको इतना समझ में आ गया होगा। सिर्फ 48 में मैंने 100 से गुना किया है। अब इसके बाद क्या कह रहा है कि कितना प्रतिशत है 60 का, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर 4800 लिख लेना है। और क्या करना है, यहाँ पर जो 60 का कह रहा है ना, इस 60 से इस 4800 में डिवाइड कर देना है, यानी बट्टा में लगाकर भाग कर देना है। तो चलिए भाग कर लेते हैं। यहाँ पर एक जीरो से एक जीरो कैंसिल और यहाँ पर 6 से भाग करेंगे 480 में, तो यहाँ पर छः आठ के अड़तालीस और ये जो जीरो है यहाँ पर उतर जाएगा। यानी कहने का मतलब है, यानी यहाँ पर हमारा जो है 80 रुपये, यानी 80 आ गया। तो यहाँ पर 80 क्या है, यहाँ पर पूछ रहा था कि 48 कितना प्रतिशत है 60 का, तो 60 का जो 48 है ना, यहाँ पर 80 प्रतिशत है और यही इस क्वेश्चन का आंसर है। देख सकते हैं बहुत ही यहाँ पर इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। सबसे पहले यहाँ पर मैंने 48 में 100 से गुना कर दिया, जो यहाँ पर गुणनफल आया उसमें क्या कर दिया, 60 से भाग कर दिया, आपका आंसर आ गया। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। तो ये रहा हमारा सेकंड क्वेश्चन। ये क्या कह रहा है, 60 कितना प्रतिशत है 200 का। तो बहुत ही यहाँ पर सिंपल तरीका है, वही तरीका है। सबसे पहला काम क्या करना है, लिखना है सॉल्यूशन। अब आपको पहला काम क्या करते हैं हम, यहाँ पर 60 में गुना करते हैं 100 से, तो 60 में 100 से गुना करेंगे तो छः एकम छः हो जाएगा और यहाँ पर एक जीरो, यहाँ पर डबल जीरो, तो यहाँ पर ट्रिपल जीरो हो जाएगा, यानी छः हज़ार हो गया। साठ गुने सौ करेंगे तो छः हज़ार हो जाएगा। अब इतना काम कर लेना है, उसके बाद क्या करना है, तो चलिए यहाँ पर आपको सबसे पहले ये वाला जो छः हज़ार आया है उसको आपको लिख लेना है। उसके बाद यहाँ पर दो सौ जो है ना, कह रहा है कि साठ कितना प्रतिशत है दो सौ का, तो यहाँ पर जितना का कहे ना उससे आपको इस जो संख्या है इसमें डिवाइड कर देना है। साठ से सौ में गुना करेंगे, ये वाला जो है इसमें दो सौ का कह रहा है तो दो सौ से डिवाइड कर देंगे। तो चलिए डिवाइड कर लेते हैं। यहाँ पर नीचे डबल जीरो और ऊपर डबल जीरो कैंसिल, यहाँ पर कितना बच गया ऊपर साठ और नीचे कितना बच गया दो बच गया। अब साठ में दो से भाग करेंगे तो दो तिहाई छः यानी तीस हो जाएगा, यानी इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर जो है तीस प्रतिशत है। कहने का मतलब है कि साठ जो है कितना प्रतिशत है दो सौ का, तो दो सौ का जो साठ है ना तीस प्रतिशत है। आई आई होप कि आपको समझ में आ रहा होगा, समझ में आ रहा है ना। तो अगर अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर इसी तरह का वीडियो आपको मिलता रहेगा। और सब्सक्राइब करने से यह फायदा होगा कि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा और आप यहाँ पर बेहतरीन तरीका से तैयारी करेंगे और आपका जो है बेसिक या एडवांस यहाँ पर स्ट्रांग हो जाएगा।